हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी स्टडी बिल्कुल अच्छी चल रही होगी। तो आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे RRB ALP और टेक्नीशियन के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि फिटर, टर्नर, वेल्डर, मशीनिस्ट के रहने वाले हैं। और ये जितने भी सारे क्वेश्चंस रहने वाले हैं सभी sk_jha_sir हैं, इन्हीं के बुक से लिया गया है। और ये सेट 43 रहने वाला है। इसके पहले मैंने 42 सेट दे रखा है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो जाकर देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में इसका वीडियो आपको मिल जाएगा। और फ्रेंड्स, अगर आपको फ्री pdf चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स अगर आपकी तैयारी पक्की होगी तो आपकी सिलेक्शन भी पक्की होगी। तो आइए अब स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, टेल स्टॉक को ऑफसेट करके टेपर टर्निंग करने में कौन सी क्रिया की जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि समस्त टेल स्टॉक को ही ऑफसेट किया जाता है। और ये जो प्रश्न जो है 2009 में पूछा गया वह प्रश्न है। अब जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से भी प्रश्न बनते हैं। तो ऑफसेट का अर्थ होता है विस्थापन करना। अगला है, टेल स्टॉक को विस्थापित करके सबसे अधिक लंबाई कारखंड को टेपरिंग किया जाता है। अगला है, टेल स्टॉक ऑफसेट करने के लिए उस पर एमएम तथा डिग्री में निशान होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकंड, निम्न में से किस विधि द्वारा अधिक लंबाई की टेपर थ्रेड्स काटी जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि कंपाउंड स्लाइड को घुमाकर। और ये जो प्रश्न जो है 2016 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उन सभी को भी डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से प्रश्न बनते हैं। तो कंपाउंड स्लाइड को घुमाकर अधिक लंबाई की टेपर थ्रेड काटी जाती है, इसमें कैरेज को लॉक नहीं किया जाता है। अगला है, इसका प्रयोग डेप्थ ऑफ कट के लिए किया जाता है। अगला है, टेपर एंगल निकालने के लिए टेन अल्फा बराबर D one minus D two बटे टू एल। तो जो डी वन है वो बड़ा व्यास है और जो डी टू जो है वो छोटा व्यास है, बटे जो टू एल जो है, तो एल क्या है, तो टेपर का लंबाई है। ओके फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, निम्न में से किस जगह पर लेथ का हेड स्टॉक स्थित होता है?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि लेथ बेड के लेफ्ट हैंड सिरे पर स्थित होता है। अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उन सभी को भी डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से भी प्रश्न बनते हैं। तो हेड स्टॉक लेथ बेड के लेफ्ट हैंड सिरे पर होता है। अगला है टेल स्टॉक लेथ बेड के और राइट हैंड सिरे पर होता है, यानी कि जो हेड स्टॉक होता है वो इस साइड होता है और जो टेल स्टॉक होता है वो इस साइड होता है, यानी कि राइट साइड होता है और ये लेफ्ट साइड होता है। अगला है लेथ जो मशीन होता है उसका जो बेड होता है वो कास्ट आयरन का बना होता है और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये बहुत बार पूछा गया हुआ प्रश्न है। अगला है कास्ट आयरन में हाई कंप्रेसिव स्ट्रेंथ होता है। अगला क्वेश्चन है question number fourth, lathe machine पर होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि इनमें से सभी होता है, यानी कि ड्रिलिंग भी होता है, फेसिंग भी होता है, पार्टिंग भी होता है, यानी कि तीनों होता है। और ये जो प्रश्न जो है 2016 में पूछा गया वह प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उन सभी को भी डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से जो प्रश्न बनते हैं। तो लेथ मशीन पर निम्न जो प्रक्रिया होता है वो होता है कौन कौन सा, तो ड्रिलिंग भी होता है, फेसिंग भी होता है, पार्टिंग भी होता है, यानी कि तीनों होता है। अगला क्वेश्चन है question number five, live centre की नोज का शीर्ष कोण निम्नलिखित में से कितना होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि 60 डिग्री होता है। और ये जो प्रश्न जो है 2013 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से प्रश्न बनते हैं। तो लाइव सेंटर को नोज का शीर्ष कोण जो होता है वो 60 डिग्री कोण का होता है। अगला है लाइव सेंटर की तुलना में डेड सेंटर अधिक घिसता है। अगला है सेंटर की लाइफ बढ़ाने के लिए पॉइंट को high speed steel high speed steel का बनाया जाता है तथा टीप पर टंगस्टन कार्बाइड चढ़ाया जाता है। अगला क्वेश्चन है question number six, dead centre live centre की तुलना में क्या सहन या प्रतिरोध करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि अधिक फ्रिक्शन। अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से भी प्रश्न बनते हैं। तो डेड सेंटर लाइव सेंटर की तुलना में अधिक फ्रिक्शन सहन करती है। अगला है डेड सेंटर जॉब के साथ नहीं घूमती है। अगला है लाइव सेंटर जॉब के साथ घूमती है। अगला है टेल स्टॉक में डेड सेंटर होता है।
अगला क्वेश्चन है question number seven, lead screw पर किस प्रकार की चूड़ियाँ कटी होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि एक में चूड़ी है। अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ से प्रश्न बनता है तो लीड स्क्रू पर एक में चूड़ी कटी होती है। अगला है एक में चूड़ी का जो कोण जो होता है यानी कि जो एंगल होता है वो 29 डिग्री का होता है और ये भी बहुत ही इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। अगला है स्क्वायर चूड़ी का जो कोण होता है वो 90 डिग्री का होता है। अगला है स्क्वायर चूड़ी का प्रयोग जैक में किया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, निम्न में से कौन सा खराद का अंग है जो लेथ को शक्ति प्रदान करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि हेड स्टॉक। और ये जो प्रश्न जो है 2003 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ से प्रश्न बनता है तो हेड स्टॉक बाईं तरफ होता है, यानी कि जो लेथ मशीन जो होता है उसमें हेड स्टॉक जो होता है वो इस तरफ होता है, यानी बाईं तरफ, और दाहिने तरफ क्या होता है तो टेल स्टॉक होता है, यानी कि जबकि टेल स्टॉक दाएं तरफ होता है। अगला है लेथ मशीन का जो बेड होता है वो कास्ट आयरन का बना होता है। अगला है लेथ को खराद भी कह सकते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, एक सिंगल पॉइंट कटिंग टूल में होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि इनमें से सभी होता है, यानी कि रेक एंगल भी होता है, लीप एंगल भी होता है, कटिंग एंगल भी होता है, यानी कि तीनों होता है। अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ से प्रश्न बनता है तो एक सिंगल पॉइंट कटिंग टूल में निम्न बातें होते हैं, कौन कौन सा? तो रेक एंगल होता है, कटिंग एंगल होता है, लीप एंगल होता है, यानी कि तीनों होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, जॉब और कटिंग टूल के बीच क्लियरेंस देने के लिए किस एंगल को बनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि क्लियरेंस एंगल। और ये जो प्रश्न जो है 2001 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ से प्रश्न बनता है तो जॉब एंड कटिंग टूल के बीच क्लियरेंस देने के लिए क्लियरेंस एंगल को बनाया जाता है। अगला, इसके कार्य क्रिया करते समय केवल टूल का कटिंग एज ही जॉब को स्पर्श करता है। अगला है ये एंगल निम्न है, कौन कौन सा? तो front clearance angle, side clearance angle, back clearance angle, यानी कि तीनों।
तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा? अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके और आप अपडेट रह सकें। और फ्रेंड्स, अगर आपको फ्री pdf चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। और अभी तक आप लोगों ने खजाने वाले वीडियो को नहीं देखा है तो जाकर देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में इसका वीडियो आपको मिल जाएगा। और यहाँ से पाँच से छः नंबर तो पक्के आपके आएंगे ही आएंगे, और ये सभी ट्रेडों के लिए है, इसीलिए एग्जाम से पहले इस वाले वीडियो को देखना बिल्कुल भी ना भूलें। Okay friends, thanks for watching.